दोस्तो नमस्कार अनुखग्यान यूट्यूब चैनल में आपका फिस्स्वागत है मैं आपका दोस्त आपका होस्ट मनोचकुमार दोस्तो अभी तक आपने जिन्दिगी में कई सारे लोग ऐसे देखे होंगे जिन्ने देखकर आप यही कहते होंगे कि इनसे उलजना सही नही दोस्तो आज मैं आपको कुछ ऐसे लोगों के बारे में बताने जा रहा हूं जिनसे लड़ना सच में बेकुफी ही है क्योंकि यह आपको केवल कुछी मिंटों में हरा सकते हैं इससे पहले दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ल क्योंकि चार साल की उमर से यह यह टाइकॉंडों सीक रहे हैं इन्होंने अभी तक टाइकॉंडों से भ्रेक नहीं लह और अभी भी यह टाइकॉंडों की प्रैक्टिस कर Rijnृए। लंबे समय तक ताइकॉंडो सीखने के बाद 10 साल की उमर से गीगा ने थाई बॉक्सिंग सीखना शुरू कर दिया उन्होंने ताइकॉंडो और थाई बॉक्सिंग के अलावा एक्रोबेटिक की टेनिंग लेना भी शुरू कर दी जिसकी वज़े से ये फाइटिंग में बेहती जबजस्त हो गए और गीगा की फाइटिंग स्टाल देखकर सब के होस उड़ जाते हैं इतनी ट्रेनिंग और महनत से गीगा का सरीर किसी चट्टान की तरह मजबूत हो चुका है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं दोस्तो बात करते हैं नमबर दो सियान मिंग की सियान मिंग को पाँ साल की उमर से ही उनके पैरेंट्स ने सौवलिन टेम्पिल में सिक सपराथ करने के लिए भेज दिया था जहां उन्होंने मार्सल आर्ट और कई इस्टन सीक्रेट सीके 1992 में सी ने कई नैस्टनल मार्सल आर्ट कम्पिट्संग भी जी थे जिसके बाद इन्हें अमेरिकन कुंगफू एशुशुशन ने अमेरिका में आने के लिए इन्वाइट किया दोस्तो एक बार चीन छोड़ने के बाद सी कभी चाहिना वापस नहीं जाना चाते थे जिस वज़े से उन्होंने न्यूव्यार्क जाने का फैस्टला लिया और वहाँ अपनी श्राउलीन शिक्षा को बाटने लगे और ऐसा करने से उन्हें सफलता भी मिली 1992 के बाद उन्होंने कई लोगों को श्राउलीन शिक्षा परदान की और कई सेलिवरिटी भी इसमें सामिल थी दोस्तो इसके अलावा सी कई मूवी का हिस्सा भी रह चुके हैं दोस्तो बात करते हैं नमबर तीन मीना रागवन की भारत की सबसे पुरानी मार्सलार्ट है कलारी पाइटू ये 1300 से 23 साल पुरानी कला है सुरुआती दिनों में ये कला मंदिरों में सिखाई जाती थी जिसमें तलवार ढाल कुलारी को चलाना सिखाय जाता था दोस्तों ये एक सीरियस और यूनिक मार्सलाट कला है दोस्तों कलारी पायटू की टेनिंग पर उसके साथ ही महिलारू के लिए भी उपलब्द है दोस्तों जायदातर लोग 20 साल की उमर के बाद इसे सीखना छोड़ देते हैं लेकिन मिना रागवन आज 70 साल की है इसके बावजुद भी रोज इसकला के पैक्टिस करती है और लोगों को भी सिखाती है इनका खुद का एक स्कूल भी है जहां लोगों को टेनिंग देती है इस स्कूल में लोकल फोरेंजर्स दोनों ही इसकला को सीखते हैं जिसके लिए इन्हें कोई फीस नहीं देनी पड़ती और सभी बच्चे इन्हें दादी मा कहकर बुलाते हैं दोस्तों बात करते हैं नमर चार वीटो पीर बजारी की विसालकाय मसल्स, भीमकाय सरीर, काली दाड़ी और हैवी लुक की वेज़े से देखने में बेहदी खतरनाग लगते हैं जर्मन फिटनेक्स जागर, वीटो पीर बजारी दोस्तों यह एक प्रोफेशनल बोडी बुल्डर, एक्टर और बेहदी नरम देली इंसान है लेकिन इन्हें देखकर ऐसा नहीं लगता कि यह अपने डेली वर्काउट रूटीन से अपने फैंस को इंस्पायर करते हैं दोस्तों वीटो को इस्टाग्राम पर एक लाग से जायदा लोग फोलो कर रहे हैं दोस्तों बात करते हैं नमबर पांच, मिंडी कैली की मिंडी वर्ड चैंपियन मार्सल आर्टिस्ट है जो चार सार की उमर से मार्सल आर्ट की टेनिक कर रही है और अभी तक यह दर जनो वर्ड टाइटल हासिल कर चुकी है यह ऐसा सिर्फ इसलिए कर पाती है कि इनका कहना है कि कुछ भी नामुकिन नहीं है और यहीं इनकी सेक्सेस का राज भी है सुरुवाती दिनों से ही मिन्डी एक्सल मूवीज का हिस्सा बनना चाहती थी और ऐसा करने के लिए बुरुसली की मूवीज ने इन्हें इंस्पायर किया और 2005 में यह बॉलिवूड का हिस्सा बनी और अभी तक यह कई मूवीज और मूवीजिक वीडियो में स्टन्ट कर चुकी है और दोस्तो साथ ही किसी हॉलिवूड में लीड रोल करने के लिए मेहनद भी कर रही है दोस्तो कमेट करकर यह बताना ने भूले कि आपको इन पाचों में सबसे सक्तिसाली कोल लगा और दोस्तो यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें कमेट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल अनोखाग्यान को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे फेस्बूक पेज अनोखाग्यान को लाइक करें Thank you very much Keep watching, keep learning जै हिंग, जै भारत